पिरिये छत्रों, आज के इस व्यक्ख्यान में मैं आपको भक्ति काल में तुल्ची दास जी का क्या इस्थान है इसके बारे में जानकारी परदान करना चाहूँगा। जैसा कि आप जानते हैं कि हिंदी साहिते के इतिहास का आचारे रामचंदर शुक्ल ने जो काल विवाजन किया था उस काल विवाजन में उन्होंने वीरका था काल, भक्ति काल, रिति काल और आधुनिक काल इस प्रकार से यानि चार भेद किये थे। क्यों था तो इसके समंद में यानि यह प्रसन भी खड़ा हो जाता है कि भक्ति काल में तुल्चिदास जी का क्या इस्थान था और इन होने ऐसा क्या लिखा था जिसके करन भक्ति काल में इनका महत्वपुनि इस्थान माना गया। तो मैं भक्ति काल में तुल्चिदास जी का क्या इस्थान था इसके बारे में पिरिचात्रों आपको बता रहा हूं कि मैंने आपको इससे पहले वाले व्याख्यानों में भी बताया था कि तुल्चिदास जी यानि भक्ति काल की सगन कावे धारा के अंतरगत यानि राम का प्रसलन यानि दक्षन से उत्र भारत में करने का स्रेई भी तुल्चिदास जी को जाता है कहा जाता है कि तुल्चिदास जी का बच्पन बहुत ही गरिबी में विता था और उसके बाद में इन्होंने इनको एक मौनिया नामक दाशी ने इनका पालना पोश्ण किया था और वे कासी में जाकर के जब विद्यारजन करने लगे तभी उनका विवाहर रतनावले नामक विदुस्वी महिला के साथ में कर दिया था और जब वो पतनी को लेने के लिए उनके पिछे-पिछे उनकी पिहुर में चले गए तो रतना ने उनको फटकार लगाए थी और फटकार लगाने के बाद में इनका रिधर परिवर्टित हो गया था और इसके बाद में इन्होंने पूरा का पूरा ध्यान राम कथा की ओर लगा दिया था तो भक्तिकाल के कवियों में यानि तुल्ची दास बड़े ही महत्वण क्यूं माने जाते हैं इसके समन्द में आचारे राम चंदरशुकल ने भी कहा है कि वो एक समनवाय कारी कवी थे वो एक लोग कल्यानकारी कवी थे और हजारी प्रसाद वेदी ने भी इनके बारे में कहा है कि वो भक्तिकाल में बहुत ही अच्छे कवी हुए हैं और उनके बारे में कहा है कि तुलशी दाज जी को ऐसा दन परतिवा साले कभी लोकनाइक और महत्मा कह सकते हैं ये आचारे 1772 ने कहा है और आचारे रामसंद सुकल का कतन है कि भारते जनता का परति निधी कभी यदि किसी को कह सकते हैं तो इसी तुल्शी महानुभाव को और इनके परसिद्धा के बारे में अनेक विद्वानों ने अपनी अपनी राय दी है तुल्शी दास जी का महत्व बतलाने के लिए विद्वानों ने अनेक परकार की तुलनात में सुक्तियों का सहरा लिया है माया दास ने इन्हें काली दास का वाल में की कहा इस्मित ने इन्हें मुगलकाल का सबसे बड़ा व्यक्ति माना डाक्टर गिरियरसन ने इन्हें बुद्ध देव के बाद सबसे है कि तुल्चिदाजी ऐसा धन सक्तिसाली कभी लोक नाइक और महात्मा थे तो यानि अनेक विद्वानों नी अनेक विचारकों नी और अनेक लोगों नी ये बात कहा है कि तुल्चिदाजी हिंदी साहिते में भक्तिकाल के अंतरे कर बहुत ही महत्वपुन थे समनोय कारी थे लोग कल्यान कारी थी लोग मंगल की साधना में विश्वास करने वाले थे तो ये तो लोगों नहीं कहा लेकिन परसंद ये खड़ा होता है कि इसकी स्रेष्टा के क्या आधार थे यानि भक्तिकाल में जो तुलशी दास जी हुए हैं और उनमी क्या ऐसी स्रेष्टा थी जिसक करन भक्तिकाल में इनका महत्वपुन इस्थान माना जाता है तो इसके समंद में मैं आपको जानकारी परदान करना चाहूंगा कि तुलशी दास जी ने भक्तिकाल में बहुत सारा साहित्ते लिखा था यानि इन होने रचनात्म कारें बहुत अच्छा किया था तुलशी दा यानि अपना महत्यों के इस्थान बनाए रखती हैं इन कर्तियों में अगर हम देखें तो कवितावली है, गितावली है, दोहावली है रामचरित्र मानस है, विनर पत्री का है बैरवे रामाइन है, रामलला नहचु है वेरागे संदीपनिये, पारवत्ति मंगल है, जानकी मंगल है और रामलला नहचु है इस प्रकार से यानि उनकी बाहरा रचनाई मिलती हैं जो बहुती महत्यों पुन इनकी रचना थी रामचरित्र मानस तो यानि भक्तों के कंटों का हार है तो रामचेत्र मानस की जो पंक्तियां हैं जो उनकी कथा है वो हमारे लिए भोत ही उप्योगी सिद्ध हुई थी और इन रसनों में रामचेत्र मानस तुल सिदास की कीर्थी का प्रमुक इस्तंभ है प्रारंबिक छे रसनाई लगू करते हैं थी उनकी विनपत्त्री का है दो महत्रपुन इस्तान क्यों मिला तो इसके बारे में कहा जाता है कि जीवन का स्रवंगिक चित्रन किया था इन होने यानि भक्तिकाल में अगर और साहित्ते को देखा जाए तो सूफी मार्गी कभियों नहीं यानि जीवन के एक प्रिक्स का उद्गाटन किया था एक ही को अपने कवे में उतारा था प्रेम कवे जिसमें यानि प्रेम को आधार बनाय गया था और प्रेम ही सब कुछ नहीं होता तो इसके बदले में तुल्ची दास्ते ने यानि जीवन का स्रवंगिन विकास और स्रवंगिन चित्रन यानि किया है उन होने जीवन के सभी पक्ष को अपना कर समस्तुत्री भारत के जन जीवन को राम में बनाने का सफल प्रियास किया भक्ति के साथ साथ उन्होंने लोग जीवन को भी अपने कावे काविसे बनाया तुल्सी ने यद भी सब कुछ स्वांत सुखाय लिखा है तथा भी उसमें व्यक्तिगत साधना के साथ लो भक्ति उनकी साथ दे वे भक्ति भावना के द्वारा लोग मंगल की स्थापना करना चाहते थे इस काण उन्होंने मरियादा पुर्सोतन राम के आदर्स तरितर की प्रतिष्टा करके अपने कावे में स्रौंगन जीवन का चित्रन किया है तो इस प्रकार से इन्होंने यान सरा अधार अगर हम कहें तो यूं भी कह सकते हैं कि विविद आदर्सु की इस्थापना इन्होंने अपने काववे में की थी जैसा कि गोस्वामे तुल्शी दास ने स्वंत सुखाय तुल्शी रगुनात गाता कहे कर जहां अपने भक्ती भावना का प्रिशे दिया वहां वे लोक संग्रे की भावना से भी उत्परोत रहे हैं यही कारण है कि उनके राम चरित्र मानस में जिन पात्रों के दुवारा जिन नेतिक मुल्यों की इस्तावना की गई है उनमें जनसाधरन का मनोगल बढ़ा है उनके राम सील सक्ती और संद्रे की प्रत्यमूर्थी हैं वे जन जन के आराद्धे एवं रक्षक हैं यही कारण है कि तुल्ची की राम का था जन मानस को चार सो वर्सों से अब तक आहला देज करती रही है तुल्ची ऐसे मान कवी थे जिन होने सरव परत्म राम चरित्र मानस के पात्रों के दुवारा रामत्व की विज़े की कलपना प्रस्त की और आदर्स राम राज्य की विचार धरा का परसार किया तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि इन पहलों के कारण यानि तुल्ची दाश जी हिंदी साहित्ते के भक्तिकाल में बड़े ही महत्वपन और चर्चित व्यक्ति रहे हैं जैसा कि इसमित ने तो कहा था कि ये भक्तिकाल में सबसे महत्वपन व्यक्ति थे और इसके अगर अलावा और इनके इस्थान को देखा जाए तो इन होने बहुत अच्छा साहित्त लिखा लिखा और बहुत मुखी पर्तिबा के दनी थे वे पंडित भी थे समा सुधार्ग भी थे और कवी भी थे लोकनाइ किसी से घटकर नहीं था यहीं कार्ण था कि उन्होंने सब और से समता की रक्षा करते हुए एक अद्वित्य कावे की रचना की जो अब तक उत्तर भारत का मार्ग रक्षक रहा और उस दिन भी रहेगा जिस दिन नवीन भारत का जन्म हो गया होगा वस्तुत हैं तुल्ची संसक्रते की बहु विद अभिवक्ती हुई है वे सच्चे संथ निश्चल भक्त प्रकर उपदेश्टा और सुयोगे चिन तक कही जा सकते हैं उन्होंने जीवन के विविद पक्षों का ज्यान प्रस्तुत कर चलेतरे विकास को गती दी है उन्होंने कावे के विविन अंग की कावे प्रतिबा एक लोग व्यवार का प्रिशे दिया है उनकी रचनों में कावे की सभी सहलियों शुक्षम तब भाउं एम पांडिते पुन कतनूं के साथ लोग भासा की सरलता समान रूप से दिखाई देती है एक और ततकालिन लोग जीवन की मानेता हैं एम लोग गि दिखाई देती है लोकानो भू सास्त्र ग्यान पांडिते एम कावे प्रतिबा के साथ भक्त रिदय की निर्मलता आदी सभी विशेषते हैं जो एक सरवस्यष्ट महाकों में फिक्षते हैं वे सब तुल्चे में बली बाती दिखाई देती हैं अब इनका अगर इस्थान भ आई करता है जैसे ग्यान और भक्ति में राजा और रंग में लोक और कल्यान में तो इन सब जो समनवा इस्थापित करना चाताब वो लोक्मंगल कारी कभी हो सकता है और समनवे कारी कवी यानि जो सभी को साथ लेकर के चले, सभी दर्मों में को भीदबाव न करें अभी मैंने पहले बताया कि तुल्ची दास जी अपने जीवन काल के एक समाज सुधार कवी थे जैसे भक्तिकाल के संत कवी यानि समाज अपने समाज को सुधारने का प्रियाश कर रहे थे तो उसी प्रकार से यानि संतों के समान ही यानि तुल्ची दास जिने भी अपने धर्मों में समनवे इस्तापित करने का प्रियाश किया और समनवे के आधार पर इनों हुने इनकी व उनमें नेतिक धार में के सामाजिक मुल्ले गढ़ते जा रहे थे। उनके सामने एक महान चुनूती थी जिन्हें उन्होंने सिविकार किया और अपने सहित्ते के दोबरा ये कारे किया जिसकी चाप अमिठ है। महाबारत काल में सिरिकष ने ग्यान, करम और भक्ती के समनवे से ततकालिन समाज का मारक दर्शन किया था। महात्मा बुद्ध ने अपने समय में अहिंसा, सत्ते और सील का समनवे किया और जनता को सनमारक दिखाया। उसी प्रकार गोस्व में तुल्शी दास ने भी भारत की चरित्रे, विविन विचारधरों, शमानताओं, परश पर, विरोधी संसकर्तियों, विविन जातियों और जीवन, साहिते, आदि सभी छेत्रों में समनवे स्ताफित किया। उनकी इस विशेष्ता को लेकर आचारे 1700 भेदी नी तु कहा था, उनका सारा कावे समनवे की व्राढ चेष्टा है, लोक और सासन का समनवे, ग्र하स्त और वराग्य की समनवे, भक्ती और ग्यान का समनवे, भासा और संसकर्ति का समनवे, निर्गुन और समनवे, पांधित् दर्शन उनके कावे की परमुख विशिष्टा थी जिसमें इन्होंने बहुत ही अच्छा समनवय कहता और इसी के काण इन्होंने उनको समनवय कारी कावे भी कह सकते हैं। कावे की दर्श्टी से साइद ही कोई ऐसी विशिष्टा होगी जो उनकी रचनों में नहीं आई हो। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि गोश्वा में तुल्शी दास भक्तिकाल के सरफेश्ट कभी थे और समस्त हिंदी साहिते में अप्रित्यम माने जाते हैं। उन्होंने अपने प्रतिबा के बल पर ऐसा महान, साहिते रचा जिससे भारतवासी कभी भी उरेण नहीं हो सकते हैं। तुल्शी का कावे प्रदेई अनुभूती में एम उद्दात हैं। इस द्रश्टी चे उन्हें हिंदी साहिते का ये नहीं विश्व साहिते में मुर्धने कलाकार माना जाता है। तो पिर ये चातरों, आज के इस व्यक्यान में मैंने आपको तुल्शी दास जी की जो महानता थी, तुल्शी दास का भक्तिकालिन कभी में सबसे महतुपन इस्थान क्यों माना जाता है। तो इसके बारे मैंने आपको जान करे दी। तो ये तो साहित आपने पहले के कक्ष सफल और सर्थक रहा है तो फिर इस हत्रों आज के इस वैख्यान में मैंने भक्तिकाल के अंदर के तुलशी दास्टी का जो इस्थान था जो बड़ा ही महत्वपून था और उनकी जो रचने थी रामचरीतर मानस तो आज भी यानि कई लोग मुक्ष जवानी याद रखते हैं और ये याद रखनी जो की बाचते भी हैं तो इस प्रकार पारिश हत्रों आज के इस वैख्यान में मैं आपको इतनी ही जानकारे दूँगा तब तक के लिए धन्यवाद